Ram Mandir पे क्या सोचते हो, जिस तरीके से Ram Mandir का निर्माण हो रहा है, अंदर खुशी है? हाँ हाँ हाँ
खुशी में है कि भाई मंदिर बना हमारे यहाँ, इतने दिन पेंडिंग में पड़ा रहा, हम लोग उस अवसर को इंतज़ार कर रहे थे।
यही कहेंगे कि मोदी के वोट देंगे।
हम्म
बीजेपी की स्टैंड नहीं है, ये सब जनता के स्टैंड है, कोई सरकार के स्टैंड नहीं इस पे है।
हाँ हाँ अच्छा अच्छा
सरकार कोई फोकस नहीं, जनता का है फोकस।
हम्म बाईस जनवरी वो दिन है जिस दिन Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा है। बाईस जनवरी वो दिन है जिस दिन हमारे यूपी में, हमारी Ayodhya में प्रभु श्री राम फिर से मंदिर बनने वाला है। Ram Mandir है वो। इस Ram Mandir के लिए ना जाने कितने संघर्ष लोगों ने किए, इस Ram Mandir के लिए ना जाने कितने संघर्ष हुए, लेकिन वाकई में जब बाईस जनवरी को प्रधानमंत्री मोदी मुख्य यजमान के रूप में श्री राम जी की प्राण प्रतिष्ठा करेंगे तो वाकई में वो ऐतिहासिक गौरव वाला दिन होगा। लेकिन उसी बीच हम एक ऐसी जगह पे आए हैं साहब, ये जगह वो है जहाँ पर राम और परशुराम का मिलन स्थल है। यानी यहाँ पर राम जी और परशुराम जी मिले थे। पहले एक बार वो दिखा दीजिए सर, ये दोहरी घाट है और यहाँ पे यहाँ पे लिखा है कि पूर्वजों द्वारा वाल्मीकि Ramayan के अनुसार ये बताया गया है कि शादी के उपरांत तीनों भाई भरतलाल जी, लक्ष्मण जी, शत्रुघ्न जी यहाँ पे ठहरे थे। ठीक उसी काल में प्रभु परशुराम भी उत्तर वाहिनी माँ सरयू के इसी तट पे थे और यहाँ पे प्रभु श्री राम परशुराम का मिलन स्थल है। आज उसी जगह पे हम जनता से पूछेंगे कि वाकई में Ram Mandir बन रहा है, उसमें आपकी क्या चीज़ें हैं, क्या इसका प्रभाव दो हज़ार चौबीस के चुनाव पे भी पड़ेगा, क्या Ram Mandir को राजनीति से अलग कर देना चाहिए, या Ram Mandir के पर इतनी जो राजनीति सालों से चली आ रही है उसका सपोर्ट करना चाहिए, और क्या उनके मन में है प्रभु श्री राम आ रहे हैं ना। एक गाना है कि मेरे झोपड़ी के भाग खुल जाएंगे, राम आएंगे। तो राम तो आ रहे हैं साहब, लेकिन लोगों के मन में क्या चल रहा है आज Gorakhpur Dastak साहब ढूंढ कर निकालने आया है, आपको बताने आया है। चलिए जनता से इंटरेक्ट होते हैं। आज दोहरी घाट में राम परशुराम मिलन स्थल से जनता की कवरेज, आपकी कवरेज जरूर देखिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा। चलिए सर, जनता से इंटरेक्शन होते हैं। इस वक्त मैं राम परशुराम मिलन स्थल पे हूँ। ये वो जगह है जो इतिहास में वर्णित है, ये वो जगह है जो इतिहास में ये बताया गया है कि यहाँ राम और परशुराम का मिलन स्थल है। यहाँ पर वृद्धाश्रम भी है जिसकी बड़ी प्रशंसा हमने सुनी है। उसी के आप क्या हैं?
यह मैनेजर है
अच्छा, मैनेजर हैं। आ, सबसे पहले बहुत बहुत बधाई जिस तरीके से आप लोग काम कर रहे हैं। कल्पनाथ जी आपका नाम है।
जी, है कल्पना।
आ, मेरा आज का सवाल है सर, मैं ऐसे ही आया था और बात हो रही थी Ram Mandir पे। आज एक सवाल आपसे पूछना चाहता हूँ, क्योंकि आप वैसे भी पुण्य का काम करते हैं।
Ram Mandir बन रहा है, कितना खुशी है, और 22 जनवरी को एक भव्य कार्यक्रम भी वहाँ पे होने वाला है, उसके बारे में बताइए। और क्या एक हमारा सवाल है, क्या Ram Mandir और 2024 को एक जोड़कर देखना चाहिए, चुनाव को एक जोड़कर देखना चाहिए? तमाम बातें हैं Ram Mandir.
नहीं साहब, वो तो जनहित का मामला है।
हम्म हम्म
आ, हम लोगों को आस्था है shri ram जी से और उनके लिए हम लोग बहुत उत्साह में हैं, खुशी में खुशी में हैं कि भाई मंदिर बना हमारे यहाँ, इतने दिन पेंडिंग में पड़ा रहा, हम लोग उस अवसर को इंतज़ार कर रहे थे।
हम्म हम्म। हाँ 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 हाँ। हम्म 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 हम्म।
बहुत खुशी है कि Ram Mandir बन रहा है।
हाँ अच्छा। अच्छा, इसका प्रभाव 2024 के चुनाव में पड़ेगा Ram Mandir का?
सब देखिए, अब जो चूँकि जो सरकार बनवाई है उससे हम लोग खुशी तो महसूस कर ही रहे हैं कि उस सरकार को पुनः हम लोग चाहेंगे कि हमेशा रहे, इसलिए कि ताकि हम लोगों के हिंदू की सुरक्षा के लिए तो बना ही रहा है, तो बहुत खुश तो है ही हम लोग।
हाँ हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म। बहुत खुश हैं। चलिए थोड़ा और भी जनता से बात करते हैं, इंटरेक्शन लेते हैं। का नाम बचा चाहो?
हमारा आजमगढ़ घर है ना।
आजमगढ़ घर है। अच्छा, एक चीज़ और, आजमगढ़ियाँ हैं तो एक चीज़ तो बहुत फेमस है वहाँ पे, आ, Ram Mandir की बात हम कर रहे हैं क्योंकि 2024 का चुनाव आ रहा है, नया साल आ गया है, 2024 है।
जी।
आपसे बस इतना पूछना चाहेंगे, Ram Mandir के लिए खुश हैं और जिस तरीके से Ram Mandir का प्रभाव 2024 के चुनाव पे पड़ेगा, क्या आपको लगता है?
हम तो यही कहेंगे कि मोदी के वोट देंगे।
हम्म। अच्छा, आप भी मोदी को वोट देंगे?
हाँ हाँ हाँ।
अच्छा, 2024 के चुनाव पे। अच्छा, आजमगढ़ के रहने वाले हैं।
आजमगढ़ के रहने वाले हैं।
अच्छा, आपके यहाँ पे क्या स्थिति रहती है चुनाव के समय?
चुनाव के लिए बहुत बढ़िया स्थिति रहती है।
अच्छा अच्छा, तो आज यहीं पे कोई काम था इस वजह से आए थे?
एक नंबर। ये मिट्टी में आए हैं।
अच्छा, मिट्टी में आए हैं।
हाँ।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जनता से इंटरेक्शन लेते हैं। बस हम ये पूछना चाहेंगे कि क्या इसका प्रभाव 2024 के चुनाव पे पड़ेगा, जनता क्या कहती है Ram Mandir पे? क्या नाम है सर आपका?
धीरज।
धीरज भाई, आ, यहीं पे किसी का दाव ये था वो उसी में आए हो?
हाँ जी।
अच्छा, कहाँ के रहने वाले हो?
हम रहने वाले बैजाबारी।
फैजा कहाँ के?
बैजाबारी रौनापार।
रौना पार। अच्छा, यहाँ पे आजमगढ़ के ही पास।
जी।
अच्छा, आ, Ram Mandir पे क्या सोचते हो, जिस तरीके से Ram Mandir का निर्माण हो रहा है, अंदर खुशी है या आपको कुछ लगता है कि हाँ सरकार आ, इसे चुनावी मुद्दा बना रही है, ये सब चीज़ें मन में क्या चल रहा है, चुनाव से जोड़कर देख रहे हो या?
नहीं ऐसा कोई बात नहीं।
अच्छा, तो आप खुश हैं।
हाँ।
अच्छा, इसका प्रभाव 24 के चुनाव पे पड़ेगा या बीजेपी इसका फायदा उठा रही है? कई लोग कह रहे हैं कि बीजेपी इसका फायदा उठा रही है, क्या आपको भी लगता है?
हमें नहीं पता।
आपको नहीं पता।
नहीं।
अच्छा, ये जनता का इंटरेक्शन है। क्या नाम है आपका?
भीम यादव।
एक चीज आपसे पूछना चाहूंगा, जिस तरीके से Ram Mandir पर बीजेपी का स्टैंड है, क्या आपको लगता है?
बीजेपी की स्टैंड नहीं है, ये सब जनता के स्टैंड है, कोई सरकार के स्टैंड नहीं इस पे है।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा, यानी आप इससे सरकार
सरकार कोई फोकस नहीं, जनता का है फोकस
हम्म हम्म हम्म, यानी Ram Mandir बन रहा है उसे बीजेपी चुनावी मुद्दा बना रही है, आपको भी लगता है?
बना रही है।
अच्छा अच्छा अच्छा, इसका फायदा मिलेगा 2024 में?
ये बीजेपी का मुद्दा है ना। और जब ये मुद्दा अगर ग्राम पंचायतों के मिला रही है, अभी हर ग्राम पंचायत में विकास विकसित कौन या कलश यात्रा निकाल रही है ना, तो इसका फायदा ले रही है ना, प्रचार ही कर रही है ना सरकार।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, यानी Ram Mandir का फ़ायदा ले रही है अभी।
ले रही है।
क्या करना चाहिए, लेना नहीं चाहिए?
नहीं, Ram Mandir तो सबका है ना, एक ही जने तो है नहीं, ये बीजेपी सरकार तो है नहीं, ये तो जनता का है ना।
अच्छा। हम्म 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 हम्म। सरकार को Ram Mandir के अलावा कौन कौन से मुद्दे पर ध्यान देना चाहिए?
अरे अब विकास पर ध्यान देना है, विकास का मतलब रोजगार पर ध्यान देना चाहिए सबसे समस्या।
हम्म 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 हम्म
कितने लोग बी एड टेट करके लोग घूम रहे हैं, अभी बिहार का क्या देख रहे हैं, बिहार में हो गया, हमारे यूपी में क्या हुआ?
हम्म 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 तो इस वजह से आप चाहते हैं कि जैसे आपने कहा कि बिहार के यहाँ के बच्चे बिहार गए, एग्ज़ाम दिया, वहाँ पे निकल गया, उसके बाद ये हो गया, लेकिन यहाँ के बच्चे हैं वो ऐसे ही पढ़ रहे।
नहीं हुआ है। हम्म, निकल गए, ये ऐसे ही पड़े हैं, ऐसे ही घूम रहे हैं रोड पर, डिग्री लेकर घूम रहे हैं।
हम्म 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 डिग्री लेकर घूम रहे हैं, यानी बीजेपी को 2024 में ये मुद्दा नहीं बनाना चाहिए अब।
नहीं बनाना चाहिए, Ram Mandir तो सबका है,
अच्छा। हम्म हम्म, राम सबके हैं।
सबके हैं।
अच्छा अच्छा, तो ये जनता का इंटरेक्शन है साहब, बहुत बहुत धन्यवाद, यही आपसे सुनना था हमें, बहुत अच्छा लगा आपसे बात कर।